गुड मॉर्निक फ्रेंड्स, वेलकम टू ट्रेंडिंग प्रदेश, दोस्तों आज पांच अक्टूबर हैं, आज के लिए छारकंड का इंड आफेर्स के इंपोर्टन कोईशिन सम लोग स्टार्ट करते हैं और हाँ, क्वीज सभी लोग एटेंप नहीं कर रहे हैं, उसे प्लीज एटेंप किया कीज़े, ये आप लोगों के लिए हैं, ठीक है? जारकंड का दूसरा धुम्रपान मुक्त जीला कौन बन गया है? पहला तो राची था, पहला डिस्टिक्ट जिसको स्मॉकिंग फ्री किया गया था, ये राची था, दूसरा डिस्टिक्ट बन गया है, बोगारो, ये इसका सैयन से रॉप्सन सी यह जो सर्वे है यह public places को ध्यान में रखते हुए किया गया है कि public places पर smoking होता है या फिर नहीं होता है अगर 90% जो report है वो positive way में आता मतलब की 90% लोग public places में smoking नहीं करते हैं तो यह बहतर माना जाता है यहाँ पर थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इसके बारे में अचा हाँ सबी लोग बहुत लोग बोल रहे थे कि जब district की बात आती है तो आप उस district के बारे मताय कीजिए तो अब से बताया जाएगा और धीरे धीरे इसे थोड़ा और इंप्रूफ किया जाएगा जैसे कि आप map देख रहे हैं यहाँ पर यह बुकारो हो गया हजारी बाग और रामगड से सेर होता है फिर से देख लेजिए रामगड हजारी बाग धनबात और ग्रेटी इससे इसकी बाउंडरी सेर होती है और अगर वही हम इंटर स्टेट में आ जाएं तो विष्ट बंगल के साथ यह बाउंडरी सेर करती है ठीक है तो ये तो हो गया boundary की बात अब इसमें देखिए बोकारों में बोकारों में total दो subdivision है दो अनुमंडल है और कौन-कौन से वो दो अनुमंडल है पहला है चास यहाँ पर आप देख लेजे ये चास हो गया ये पहला अनुमंडल है और दूसरा है बेरमो ठीक है दूसरा है बेरमो ये दो अनुमंडल है subdivision है और अभी जो उप चुनाओ होने वाला है तो बेरमो के ही विधायक थे राजिंदर सिंग जो की कॉंग्रेस के लिडर थे जिनकी मृत्यों के बाद सेट खाली होने पर उप चुनाओ की घोसना की गई है तो एक तो बेरमो में चुनाओ हो रहा है दूसरा दूमका में चुनाओ हो रहा है ठीक है तो ये दो अनुमंडल है बुकारों के और वहीं अगर हम प्रखंड की बात करें तो प्रखंड जो है टोटल नो है आप यहाँ पर देख सकते हैं कितने एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नौ ये नौ जो है ये ब्लॉक से प्रखंड है ठीक है और विधान सभाद छेत्र जो है विधान सभाद छेत्र जो है ये कितने है ये टोटल चार है कौन कौन सो है बोकारो, बेर्मो, गोमिया और चंदनक्यारी और इस डिस्टिक्ट से एक नेशनल हाइवे भी गुजरता है कौन से नेशनल हाइवे एन एच ट्वेंटी थ्री ठीक है एन एच ट्वेंटी थ्री इसके बाद कुछ और जान लेजे जैसे की इसका जो लिटरेसी रेट है इसका जो लिटरेसी रेट है वो कितना है 72.01% ये लिटरेसी रेट हो गया इसके बाद, इसका जो सेक्स रिस्यो है वो 922 है 922 और वही अगर हम च्छेतरफल की बात करें तो लगभग 2800 लगबग 2800 किलोमेटर स्क्वाइर है किलोमेटर स्क्वाइर इसका एरिया हो गया और जनसंक्या की बात करें तो 20,62,330 इसकी जनसंक्या हो गई जो की 2011 के सेंसर्स के एकोडिंग है तो अभी इतनी जानकारी काफी है फिलाल ये काफी है तो इसी तरह क्या किया जाएगा कि जब भी डिश्टिट का नाम आएगा तो डिश्टिट के बारें बताया जाएगा और इसी तरह आप जब बार-बार इन सब चीजों को सुनेंगे तो आपको ये सब चीजें असानी से याद हो जाएगी अलग से आपको याद करने की जरुवत नहीं पड़ेगी ओके चलिए थोड़ा सा इसकी बारे में जान लेते हैं यह जो सर्वे है स्मोकिंग वाला बुकारो जीले को धुम्रपान मुक्त जीला घोसित किया गया अनुपालन सर्वेक्षन में धुम्रपान मुक्त के तै मानकों के आधार पर राजी सहित राजे के साथ जीलों में धुम्रपान मुक्त जीला घोसित करने का निर्ना किया है तो अभी और डेटा आने वाले हैं और डिस्ट्रीक के नाम आने वाले हैं तो बुकारो जीले में कोटपा की धारा चार के तहद 93.5% धुम्रपान मुक्त पाया गया है जो अन्य जीलों की तुलना में सबसे बहतर है 2016-2017 से ही बुकारो को स्मोक फ्री जीला बनाने का अप्यान चलाया जा रहा था ठीक है? चलिए सगंड कोईशन दिखते हैं विधायक थे तो देवघर डिस्ट्रिक्ट में एक कॉंस्टिवेंसी है मधुपूर यहीं से बिलॉंग करते थे यही इनका विधानसभा चेत्र था चलिए थोड़ा से जानते हैं इनके बारे में ये आप पिक्चर देख सकते हैं हाजी हुसेन अनसारी जी की देखे चारकंड के अल्प संख्यक कल्यान मंत्री हाजी हुसेन अनसारी का तीन अक्टूबर को निधन हो गया है वे कोरोना से संक्रमित थे और राजधानी राची के और्माजी इस्थित मेदानता अस्पताल में उनका इलाज चल रहा था 23 सितंबर को कोरोना पॉजिटिव पाई जाने के बाद हाजी हुसेन को इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया था हाजी हुसेन देवगर जेले की मधूपूर विधान सभा चेतर से विधायक थे वे यहां से कई बार चुनाव जीच चुके हैं तो स्टार्टिंग में वे कॉंग्रेस से राजनीती में आये थे लेकिन बाद में इन्हों ने जारकण मुक्ती मोरचा जोइन कर लिया आप यह देख रहे हैं कि इस तरह से तीन सिट खाली हो गया है एक तो आपका बेरमो दूसरा दुमका है और यह मध्धुपूर तो तीन सिट खाली है अब धीरे धीरे देखिए अगर इस इन तीन सिटों को जारकण मुक्ती मोरचा या फिर कॉंग्रेस रिकवर नहीं कर पाती है तो जारकण मुक्ती मोरचा की जो सरकार है ये प्राबलम में आ सकती है क्योंकि अभी जो कॉरोना संक्रिमन का दौर है ना तो काफी लोग इफेक्टेड हो रहे हैं इवें पॉलिटिसियन भी इससे नहीं बच पा रहे हैं चलिए वो सब बातें बाद में करेंगे हम लोग यहां पर करेंड अफेर की बात हो रही है जारकण के कितने सहरों में पहले चरण में स्टेमी मतलब स्टी एलिवेशन मायोकार्डियल इंफ्रक्सन केर प्रोजेक्ट की सुरुवात की गई है दो चार छे आठ तो इसका एंसर जो है छे छे सहर में इसकी सुरुवात की जा रही यह है क्या इसके बारें थोड़ा सब चान लीजिए देखे हट अटेक किसी को आता है तो जो एक घंटे का समय होता वो काफी इंपोर्टेंट होता यहां पर देखे चारकरन राजे में हट अटेक के मरीजों को त्वरित चिकित्सा उपलब्द कराने के उदेशे से सरकार के द्वारा स्टेमी केर प्रोजेक्ट लागो किया गया है हट अटेक के मरीजों के लिए एक घंटे का समय गौल्डन आमर होता है इस एक घंटे में यदि मरीज को इलाज मिल जाए तो 90% मरीजों की जान बचाई जा सकती है इसी उद्देशे से सरकार ने राजे में स्टेमी केर प्रोजेक्ट लागो किया है अब देखिए ये जो है फिलाल इसे राची समय छे जिलों में इसकी सुरुवात की जा रही है और छे जिले कौन कौन से हैं एक तो राची हो गया फिर उसके बाद हचारी बाग, खोटी, गुमला, लोहर दगगा और रामगर ठीक है इसके बाद सेकेंड स्टेज में जमसियत पुर को भी इसमें सामिल किया जाएगा अब यहाँ पर देखिए इसके लिए रिम्स के कार्डियोलोजी विभाग को हब सेंटर बनाया गया है जहाँ पर मरेजों को उपचार की सुविधा मिलेगी अब यहाँ पर important question बनता है कि ASTEMI care project है क्या देखिए इतना सारा explanation डेटेल होता है इसलिए वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाता है अगर 6 question का सिर्फ answer बताया जाए तो 2-3 minute लगेंगे वीडियो को बनाने में लेकिन क्या है कि सिर्फ question का answer नहीं बताना है काफी सारी जानकारिया देनी है और इसी तरह से explanation को यहाँ पर लिखा जाता है कि बाद में जब आप इसको देखें तो जो अभी आप पढ़ रहे हैं इन सब चीजों को असाने से recall कर लें ठीक है तो यहाँ पर देखें question मनता है कि STEMI care project है क्या तो इसके बारे में जान लेजिए जैसे ही किसी वेक्ति को सीने में दर दिया heart attack के लक्षनों का पदा चलेगा वह 108 नंबर पे call करके ambulance को बुलाएगा ठीक है ambulance में ही मरीज की ECG जाच की जाएगी इसके लिए ambulance में भी STEMI kit लगाये जा रहे है ECG होते ही वक्त cloud storage में चला जाएगा जिसे hub center जो की फिलाल राची रिम्स को बनाया गया है तो रिम्स के doctor ECG देखने के बाद अविलम उसकी पहचान कर ambulance को दिसान देश देंगे मतलब की ambulance में ही उनका जो इलाज है वो start हो जाएगा मरीज यदि रिम्स से एक घंटी की दूरी पर होगा तो उसे अविलम रिम्स लाया जाएगा यदि रिम्स पहुँचने में ज्यादा समय लगने की संभावना है तो उसे spoke center में ले जाया जाएगा जहां हब center के निर्देश के आधार पर मरीज को थमर उलेसिस के माध्यम से stabilize किया जाएगा तो काफी अच्छा एक step लिया गया है जारकंड कौर्रमेंट के तुरू ठीक है चले फॉर्थ question देखते हैं जहारकंड के अधालतों में महिलाओं से संभनित लंबित मामलों में कितने फिजदी मामले दहेज परताडना को लेकर है दहेज परताडना से जुड़े हुए हैं options चालिश 51, 52, 50 तो option D जो है 50% महिलाओं के जितने भी मामले हैं उनमें से 50% जो है वो दहेज परताडना से जुड़े हुए हैं चले इसके बारे में और जानते हैं राज जी की अधालतों में महिलाओं से जुड़े तोटल जो है 3,67,744 टोटल इतने मामले हैं इसमें से महिलाओं के लिए 1,13,910 मामले हैं तो इसमें से 50% जो है ये जो है ये दहेज परताडना से जुड़े हुए हैं और जो बाकी है टोटल कितने हैं 1,13,910 तो इसमें से क्या है दुसकर्म, यौन, सोसन, घरेलो, हिंसा और डायन, विसाही के नाम पर जो मारी जारी है तो ये सब केसिस हैं, दहेज के भी केसिस इसी में है तो दहेज की जो मांग है, दहेज की मांग को लेकर उनके साथ मारपिट और अन्यात अचार सबसे अधिक हो रहे हैं महिलाओं से संबंदित लंबित मामलों में 50% दहेज परताडना को लेकर है दहेच के बाद दुसकर्म और योन सोसन के मामले भी हैं राजे में बाल विवा की घटनाएं अक्सर होती हैं लेकिन बाल विवा के जो मामले हैं वो सिर्फ अभी जो फिलाल हैं पांच लंबित हैं राजे की अदालतों में बाल विवा के सिर्फ पांच मामले ही लंबित हैं, सुप्रीम कोर्ट को या जानकारी, छारकंड सरकार के दौरा उपलब्द कराई गई है, सुप्रीम कोर्ट ने महिला उत्पड़न से संबंदित एक जनहीत याचिका पर सुनवाई करते वे या जानक मांगी थी, ओके चले पांचा कोशन है, नाबाट द्वारा जारकंड के कितने गाउं में सुप्चिता, साक्षर्था अभियान चलाया जाएगा, तो आप्सन क्या है, सौ, दो सो, तीन सो या फिर चार सो, तो इसका ऑप्सन एजवे हंडिट, ये इसका सही अंसर है, इसके मांगी थी, और इसका पूरा नाम क्या है? नाशनल बैंक फूर अग्रिकल्चर एंड रूरल डेवलप्मेंट, और चेर्मेन कौन है? गुविंदा, राजोलू, चिंताला और इसका हैट क्वाडर का है, मुम्मे में, ओके, सिक्थ कोशन है, जारकंड सरकार के दोवारा गरीब बच्चों को इंजिनरिंग और मेडिकल की मुफ्त में तयारी करवाने के लिए कौन सी योजना चलाई जारी, आप्सन्स क्या है, परिक्षा योजना, लाडली योजना, आकांच्छा 40 योजना, अभिलासा योजना, तो आप्सन्स C जो है, आकांच्छा 40 ये इसका सही एंसर है, इसके बारे में जानते हैं, देखे जारकन सरकार के दोवारा गरेब बच्चों को एंजिनिरिंग और मेडिकल की मुफ्त में तयारी करवाने के लिए अकांच्छा 40 योजना चलाई जारी है, इस योजना के तहत, बच्छों का बारवी में नामागकन भी जारकन सरकार के दोवारा ही किया जाता है, ये ही है, अ आकांचा 40 का संचालन, इसकुली सिक्षा और साक्षरता विभाग के द्वारा किया जाता है। इस बार इसमें 456 बच्चों का चैन हुआ है जिसमें की 147 एंजिनरिंग और 309 विद्यारती जो हैं वो मेडिकल से हैं। तो ये 6 important questions थे आज के लिए लाश्ट लेक्चर का जो question उसे हम लोग देख लेते हैं। का काम जिला विदिक देवा प्राधिकार, सिवा प्राधिकार को सौप दिया गया है। जालसा, sorry, डालसा, क्योंकि ये जिला वाला है ना district है। तो डालसा ऐसे लोगों की पहचान कर उन तक आवस्थिक सुईधाएं उपलब्द कराने के साथ सरकार की लाबकारी और कल्यानकारी योजनाओं से जोड़ने का कारे कर रही है। यहाँ पर एक मिनट, ठीक है चलिए। सेगेंड पॉइंट है इसका, बिर्सा मुंडा केंदरी कारगार होटवार में बंद ऐसे 41 कैदियों की पहचान की गई है, यह सभी अपने परिवार का एक मात्र कमाववेक्ती हैं, लेकिन जेल जाने के बाद उसके परिवार की इस्तिती दैनिये हो गई है। ओके चलिए आज के लिए आपका कोशन है, जारखन Renewable Energy Development Agency के द्वारा किस योजना के तहट राज्य के तीन जीलों, हजारी बाग, गिरिडी और गोड़ा के लाभुकों को सोलर पंप दिया जाएगा, आप अपने एंसर को कमेंट के थुरू बताएं, और वीडियो अगर आ उतने ही ज्यादा हम और भी अच्छे content आपको दे पाएंगे, यह हमारे लिए motivation का काम करता है, अपना feedback आप हमेशा इसी तरह comment के थुरू हमें देते रहें, क्योंकि आप जो demand करते हैं, आपने देखा है कि कुछ लोगों ने कहा था, कि जब district का नाम आता है, तो आप map के बा धन्यवाद